मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में आज Bihar Cabinet की बैठक होने वाली है। बैठक में कई अहम फैसले लिए जा सकते हैं। नीतीश कुमार बिहार के चार लाख नियोजित शिक्षकों को खास तोहफा दे सकते हैं। कैबिनेट विशिष्ट शिक्षक नियमावली पर मुहर लग सकती है। इसके अलावा महँगाई भत्ता भी बढ़ने की संभावना है। जी हां, nitish cabinet की आज अहम बैठक होने वाली है। यह बैठक साढ़े ग्यारह बजे से होगी और इस बैठक में कई अहम फैसले लिए जा सकते हैं। जानकारी के अनुसार आज नियोजित शिक्षक नियमावली पर मुहर लग सकता है। खबर है कि इसका ड्राफ्ट फाइनल रूप से तैयार कर लिया गया है। nitish cabinet की मुहर लगने के बाद सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। इसके अलावा नीतीश कुमार की सरकार महँगाई भत्ता भी बढ़ा सकती है। उम्मीद है कि कैबिनेट की बैठक के बाद चार फीसदी महँगाई भत्ता बढ़ाने का ऐलान कर दिया जाएगा। बता दें आपको, बिहार में लगभग चार लाख नियोजित शिक्षक हैं। दो नवंबर को ही नीतीश कुमार ने ऐलान किया था कि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा पाने का मौका बहुत जल्द मिलने वाला है। संभव है कि आज होने वाली Bihar Cabinet की बैठक में शिक्षक नियमावली पर मुहर लग जाए। कैबिनेट की मुहर लगने के बाद नियोजित शिक्षकों के पास राज्यकर्मी का दर्जा पाने का मौका मिल जाएगा। सक्षमता परीक्षा पास करने के बाद इन्हें राज्यकर्मी का दर्जा भी मिल जाएगा। जानकारी के अनुसार सक्षमता परीक्षा पास करने के लिए नियोजित शिक्षकों को तीन मौके मिलेंगे। जिन शिक्षकों के बीपीएससी परीक्षा पास कर ली है उन्हें अब सक्षमता परीक्षा नहीं देनी होगी। बताया जा रहा है कि सक्षमता परीक्षा पास करने वाले नियोजित शिक्षकों को विशिष्ट शिक्षक कहा जाएगा। इस बात का जिक्र नियमावली में है। कहा जा रहा है कि विशिष्ट शब्द को हटाने के लिए शिक्षा विभाग को सुझाव प्राप्त हुए हैं। संभव है कि आने वाले समय में इस शब्द को हटा दिया
परफेक्शन आईएएस सिविल सेवा, बीपीएससी, यूपीएससी परीक्षा के लिए एकमात्र समर्पित और रिजल्ट ओरिएंटेड संस्थान, बेहतर सफलता के लिए केंद्रित perfection IAS foundation course Hindi और इंग्लिश माध्यम में विश्वसनीय गाइडेंस के साथ सुनिश्चित की जाती है। चौसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं बीपीएससी परीक्षाओं में सबसे ज्यादा 107, उनहत्तर, 131 क्रमशः रिजल्ट देने वाली संस्थान perfection IAS, Kumar tower, Boring road, Patna.
जाए। बताया जा रहा है कि परीक्षा पास करने वाले शिक्षकों का संवर्ग जिला स्तरीय होगा। इसके अलावा यह भी प्रावधान किया गया है कि बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी से सफल हुए नियोजित शिक्षक अपने पुराने स्कूल में रहना चाहते हैं तो उन्हें सक्षमता परीक्षा देने की जरूरत नहीं होगी। तो एक बड़ी बैठक कैबिनेट की बिहार सरकार की आज होने जा रही है। नीतीश कुमार उसकी अध्यक्षता करेंगे और ये बात पक्के तौर पर सामने आ रही है कि राज्यकर्मी के दर्जे के लिए जो नियोजित शिक्षक लगातार संघर्षरत रहे हैं पिछले कई सालों से, शायद आज उनके इस प्रपोजल पर नीतीश कुमार की सरकार जो है वो मुहर लगा सकती है।
और उन्हें इसके लिए फिर परीक्षा देना होगा। तीन बार उन्हें मौका मिलेगा और उसे उत्तीर्ण करने के बाद जो, जो सक्षमता परीक्षा होगी वे न सिर्फ शिक्षक बनेंगे बल्कि ऐसे शिक्षक बनेंगे जिन्हें बिहार में राज्यकर्मी का दर्जा प्राप्त होगा।